हालो इवडिवन कैसे आप सबी उम्मीद करता हम लोग भरिया होंगे दोस्तों आज किस वीडियो में हमारे पास आ गया है एक बहुत ही आफ़ोडेबल चीपेश मेड इन इंडिया ड्रोन जो किया दोस्तों यह एड़ बड़ी दोस्तों आपको यह ड्रोन पहले नजर में एचेक 750 ड्रोन का क्लोन या कॉपी लग रहा होगा लेकिन दोस्तों यह जो ड्रोन है एचेक 750 से बहुत ज़्यादा अफग्रेड है जैसे कि दोस्तों आपको एचेक 750 में कोई भी बैरोमीटर हाइट सेट का फीचर या वान की टेक आप लैंडिंग का फीचर नहीं मिलता था लेकिन दोस्तों आपको एअरबडी के अंदर वान की टेक आप लैंडिंग का फीचर मिलता है उसके साथ साथ एल्ट्रूट होल का फीचर मिलता है दोस्तों एल्ट्रूट होल यानिकि बैरोमीटर हाइट सेट का जो फीचर है बीगिनर्स के लिए काफी ज़्यादा लेकिन दिलीस के वारे में जितने भी चीज़े बहुत ही डीटेल में एक्स्प्लैन करूंगा और दोस्तों अगर आपको वीडियो देखने के बाद इस दॉन को पसंद आता है तो दोस्तों आप चाहोता हमसे बहुत ही आफॉदेबल प्राइज में एक बहुत ही 11.com साइट को विजित करके यह बड़ी ड्रोन को outder कर सकते हो नहीं तो दोस्तों आप हमें WhatsApp पे contact करके हमारा WhatsApp night जो पर प्रिपेड में भी ओड़ार कर सकते हो चैश न डिलिब्री में भी ओड़ार कर सकते हो प्रिपेड के लिए दोस्त आपको cash on delivery में भी order कर सकते हो दोस्तों यह जो advance amount है 500 rupees का हम इसलिए लेते हैं क्योंकि दोस्तों बहुत सरे ऐसे customer रहते हैं जिनको drone लेना नहीं होता वो just order को place कर देते है cash on delivery में और जब दोस्तों delivery भाई उनको parcel देने के लिए जाता है drone deliver करने के लिए जाता है तब उनको reject कर देता है मतलब receive नहीं करते है इससे दोस्तों logistic का हमारा पुरा loss होता है इससे customer का भी कोई फाइदा नहीं है और हमारा दोस्तों logistic का यह loss होता है courier का loss होता है इसलिए दोस्तों genuine buyer से या genuine जो customers है वही इस drone को buy करे या किसे भी drone को वाई करें हमरे drone के collection में इसलिए दोस्त हमने 500 रूपिस का advance रखा है cash on delivery order के लिए बागे दोस्त आप चालो तो इसको निश्चिन्थ होकर वाई कर सकते हो क्योंकि बहुत सरे लोगों को डल लगता है कि हम 500 रूपिस पे कर देंगे या पूरा पे कर देंगे drone आएगा या नहीं आएगा defective आएगा दोस्तो हम आपको यह assure करते है आपका जो भी order है जो भी drone का order है पहले दोस्तो इदर से check होगा उसके बाद ही दर से dispatch होगा and pack होगा ठीक है तो दोस्तो आप निश्चिन्त होकर इसको order कर सकते हो और दोस्तो अगर कूरियर में कोई भी damage आता है प्रोड़ाट को जश्ट उसका वीडियो shoot कीजी unboxing का जब आपको deliver होता है और आप हमें whatsapp पे वो video shend कीजी अगर दोस्तो कूरियर में कोई video image होता है आपको तुरांत उसका replacement मिल जाएगा तो चले दोस्तो आज के वीडियो में हम करेंगे airbody drone का full unboxing and review drone के बारे में हर एक चीज में आपको explain करता हूं उसके बाद ही दोस्तों अगर आपको drone पसंद आता है फिर आप चाहे तो हमसे drone को buy कर सकते है तो दोस्तों वीडियो को complete देखो carefully देखो वीडियो के अंदा जो भी चीजे में आपको दिखाऊंगा ड्रोन के बारे में actually में दोस्तों आपको ओही चीजे experience आप करेंगे जब आप इसको order करेंगे और जब आप इसको यूज करेंगे ठीक है तो चले दोस्तों सबसे पहले हम करेंथे ड्रोन का unboxing उसके बाद करेंगे flying test और features को मैं test करके दिखाता हूं ठीक है पहले आप इधर देख लो ड्रोन की इसको फ्लाइ करता है थोड़ा सा इधर आप देख सकते हो altitude hold है इसके अंदर बाकी flight हम unboxing के बाद में आपको दिखाएंगे तो चले दोस्तों आज की वीडियो को शुरूगा लेते हैं दोस्तों ये रहा अपना air body drone का box आपको drone कुछ इस्तरीगी का box के अंदर मिलेगा यहाँ पर दोस्तों आप drone का actual looking देख सकते हो और drone के अंदर जितने भी features है इधर highlight किया गया है ठीक है दोस्तों box देखने में काफी ज़्यदा attractive है तो आपको कुछ इस का frequency है वान की take off landing का feature है वान की take off और return का भी feature है बाके return का feature उतना helpful होता नहीं है 360 degree flip बहुत ही वरिया तरीकी से perform कर बाता है और headless mode का feature दिया गया है तो आप चाहिए तो दोस्तों box को कुछ इस तरीकी से handle को पकर कर carry कर सकते है तो चले दोस्तों अभी हम बीना कोई time विस्ट करके इसको कर लेता है अन्बॉक्स और अन्बॉक्स फिरका आपको दिखाता हूं कि आपको इसके अंदर actually में क्या क्या चीजे मिलता है तो यहाँ पर दोस्तों से लुटेप को किया मैंने open तो दोस्तों अभी हमारा box खाली हो चुका है तो box को अभी हम रखते है side में और ज एक जग तो remote का कौन सा की क्या काम करता है बहुत ही अच्छी द्रेगे से दर समझगाये गया है और किस द्रेगे से basically आपको drone को fly करना है तो सारी चीजे दोस्तों इधर mention किया गया है ठीक है बागे दोस्तों मैं आपको video के अंदर भी drone को किस द्रेगे से fly करना होता है drone का क्या काम करता है बहुत ही डीटेल में आपको समझा दूंगा तो अगर आप मैनौल को ना भी पढ़ेंगे तो भी चलेगा बाकि आप चाहे तो मैनौल को एक बड़ी पढ़ सकते हैं तो मैनौल को भी रखते हैं साइड में और आथे दोस्तों एकसरी स्पाउच के अंदर तो काफी सारी चीज़े आपको मिल जाती है तो मैं आपको दिखा देता हूं तो यहां पर दोस्तों सारी चीज़ें को मैं इसके अंदर taking प्रसवाइब को रख देता हूं All right तो सबसे बहुत दोस्तों मैं आपको बैटरी दिखा देता हूं यह रहा दोस्तों आपका ड्रोन का बैटरी जो कि 3.7 बोल्ड का बैटरी जो कि ड्रोन को अप्रोक्स 5-7 मिन्स प्रै टेंग दे दे देता है तो बैटरी के कंडेकटर के builder होगा तो सबसे बाल है दोस्तों बैटरी को फुल चरज करके ही है आप इस डॐन को fly कीजी ठीक है आप डैटरी को ऐसा है यह लिगन करका फ्लाइब किजी दैसी आपको मिलता है आपको बैटरी को 4 debit 4 इक्ष्ट्रमए 4 और यहाँ पर दोस्तों मिलता है charging cable जो कि आपके battery को charge करेगा drone के कुछ इस तरी कि से एसको charge कर सकता है juice इस तरी किसे connect करो अपने mobile के adapter से इसको connect करो जब DRONE का battery charge होगा तब इधर red color का light behö करेगा and जब battery फूल चार्ज हो जाएगा तो लाइट है वो आफ हो जाएगा ठीक है दिन आप समझ ना कि पैट्री फूल चार्ज हो चुकी है तो चार्जिंग के विल मैंने आपको दिखा दिया और मिलते एक स्कूर डाइवर जिसकी मदद से आप ड्रोन को एंड रिमोट को डिमोट के अब दोस्तों यह दा हमारा रिमोट कंट्रोलर जो कि 2.4 गिगाहट का फ्रिकुरेंसी में आ जाता है और रिमोट का साइज दोस्तों इदर देख सकतो कितना ज़दा कॉंपैक्ट है कितना ज़दा चोटा है मेरे हाथ से आप रिमोट को कॉंपैर करो यूजरी ड्रोन का जो रिमोट कंट्रोलर होता है काफी बड़े साइच का ही होता है लेकिन इसका रिमोट कंट्रोलर आप देखो कितना ज़दा चोटा है ड्रोन भी जितना चोटा है रिमोट में दोस्तों इधर है अन आप स्वीच और इधर है दोस्तों वान की टेक आप लेंडिंग के लिए कर सकते है और रिमोट के पीछे दोस्तों इधर बैटरी कॉमपारिमेंट आप इसके अंदर सेल्ज को इंसेट कर सकते है तो रिमोट मैंने आपको दिखा दिया रिमोट का क्या वालिटी का वह बढ़िया है काफी स्मूदली यह वर्क करता है तो रिमोट अभी रखते नीचे और मैं आपको अभी जोन दिखा देता हूँ, जोन काफी बढ़िया तरीके से दोस्तों इधर पैक किया गया है, तो जोन को कुछ इस तरीके से बहाँ निकल लेते हैं तो गाइस, यहाँ पर आप देख सकते हो, हमारा एरवडी ड्रोन आपके सामने आ चुका है, तो सबसे बादे दोस्ता अगर मैं आपको ड्रोन का बिल्ड क्वालिटी की बात करो, ड्रोन काफी हलके मेट्रियल से बनाया गया है, और प्लास्टिक दोस्तों काफी ज़दा फ्ल आप दोस्तों काफी चोटा ही है और रिमोट भी जोटा है बाकी ब्लिट क्वालिटी मुझे काफी बड़िया लगा, यहाँ पर दोस्तों लाइटिंग मिल जाता है, इदर क्यामरा का डिजाइन है लेकिन इसकंदर आपको क्यामरा नहीं मिलेगा, यह नॉन क्यामरा ड्रोन क्यामरा ड्रोन आता भी नहीं है, तो दोस्तों नीचे से भी आप ड्रोन को देख लो, क्वालिटी बगरा काफी अच्छा है, बच्चों के ले काफी बडियर आएगा, तो अभी दोस्तों हम ड्रोन को फ्लाइ करने के लिए रेडि करते हैं, इसको आपको बैटरी को फुल करनेक्टर मिलेगा, जस्त आपको बैटरी के साथ कुछ इस तरीके से करनेक्ट कर लेना है अपस में, अब देख लो किस तरीके से होता है, ओके, करनेक्ट करने के बाद इधर लाइटिंग लो करना स्टार्ट कर देगा, और ड्रोन का अंदर जो लॉट है, इसके अंदर समचsters एक ड्रोन को ऑफ हम रखते हैं नीचे तो आप हम रिमट को भी का लेते हैं रिमट के लाइब सास्ट करना होगा, ऑल राईट गॉस्टी ओ और ड्रोन को अनक्या देख खो जाता है और यहां पर आप दोस्तो देख सकतो drone अभी ready हो चुका है फ्लाइक करने के लिए आपको ड्रोन को fly करने से पहले मैं कुछ इस तरी के से क्यालिब्रेट करना है तो दोनों stick को मिदिल में करना है तो light blinking करेगा testable हो जाएगा तो इसका मतलब drone अभी कैलिब्रेट हो जुगा है तो आपको flat surface में drone को कैलिब्रेट करना है then दोस्तो आप चाहो तो कुझ इस बले button को press करके भी drone को take off करवा सकते हो यापर आप दोस्तो देख सकते हो तो दोस्तो आप चाहो तो कुझ इस बले के से drone को one key take off के button से take off करवा सकते हो ने तो simply एक बड़ जोईस्टिक को उपर करके drone को start करो then इसको दोबारास से उपर करो drone आपका take off हो चुका है तो कुझ इस बले के से दोस्तो आप drone को take off करवा सकते हो और जितने भी features है और flying बैगरा मैं आपको detail में ground में जाकर explain करता हूँ तो शले दोस्तों अब हम चलते ground में और करते drone का full flying test all right guys हम आचुके है हमारे air buddy drone को लेकर ground में अभी मैं आपको drone को full fly करके सारे features को test करके बताता हूँ कि drone का flying कैसा है drone हमारा अभी on है remote को अभी हम on करते है और इसको connect करते है एक बार उपर और एक बार नीचे ठीक है उसके बाद हम drone को नीचे रखते है तो drone को हम इधर रखते है okay drone को नीचे रखने के बाद दोस्तों हम इसको calibrate करेंगे क्यालिब्रेट करने के लिए simply आपको दोनों स्टिक को कुछ इस तरीके से मूब करना होगा drone का light blinking करेगा दें stable हो जाएगा okay calibrate के बाद हम इसको take off करेंगे इस बले बाटन को प्रेस करके तो दोस्तों यहां पर आप देख सकतो drone अभी हमारा take off हो चुका है दोस्तों अभी थोड़ा बहुत हावा चल रहा है तो हम इधर speed mode को increase कर लेते हैं अभी यह second speed mode में है तो drone का flying सबसे वहले देखो दोस्ता आपको drone के अंदर सबसे बड़ी बात है इसका अंदर आपको altitude hold मिलता है ठीक है मतलब drone अपना एक ही height को या एक ही altitude को maintain कर सकता है कुछ इस तरीके से और बाकी ground में अभी थोड़ा बहुत हवा चल रहा है जो कि इस छोटे से drone के लिए काफी ज्यादा ही हो जाता है लेकिन उसमें अभी drone काफी अच्छी तरीके से इधर अभी fly कर पा रहा है आप ड्रोन को एप्रोक्स 150 फीट्स तक बहुत ही आसनी से फ्लाइ कर सकती हो और बाकी drone का जो साइज है बहुत ज़्यादा छोटा है तो मैं तो आपको ही कहूंगा कि आप इसको ज्यादा हवा में फ्लाइ मत करो और आप इसको ऐसे समय करो जहां डारेक सनलाइट ड्रोन को पर ना आए ठीक है आप इसको सुबह या शाम के टाइम फ्लाइ कर सकतो तब आपको बिल्कुल बेश्ट एक्स्प्रियेंस आएगा ड्रोन से बागी दोस्ता आपको ड्रोन के अंदर कोई पूजिशन लॉकिंग का फीचा तो नहीं मिलता है और जो कि दोस्तों इस तो ड्रोन के अंदर दोस्तों आपको फ्लीप करने का ऑप्शन मिल जाता है तो डिमोट के दोस्तों राइट टॉप कोरनर में एक बटन है जिसको आप प्रेस करके फ्लिपिंग मोड इसका अक्टिवेट कर सकते हो इस बले बटन को प्रेस करो थोड़ा सा वेट करो देना फ यानि की स्ट्रेंड मोट को परफर्म कर पाएगा तो दोस्ते हैं पर मैं आपको फ्लीप मोट एक और दिखा देता हूं तो शिंपली आप कुछ इस तरह की से ड्रोन को फिलिप कर सकते हो और फिलिप करने के बाद भी दोस्तों ड्रोन बिल्कुल सेमी आल्रिटूट के बना अच्छी तरीके से एक ही जगा को रुख सकता है जैसे के अभी ये द्रोन रुखा हुआ क्षिट निगाट्रीगे से अठ्छे करें वे करें तो इस तरीगे से मिलें कर सकते हैं। शेस कर erf appreciate एक और स़ल कर्लीं कर शायं तहीं सैं отвеч कर शुर्ण करें कैसे यह हैं यह तो प्रछा पांच देख स्एन walks यह प्राइज बेंवागन तो दोस्ता आपको द्रोन के अंदर ट्रिम बटन्स मिल जाता है अगर आपका जोन अपने अपसे इधर उदर जाता है तो आप इसको लेफ राइट या फॉरवार्वार्ड में ट्रिम कर सकते हो ठीक है तो इधर मैं आपको दिखा देता हूं यह तर दोनों है फॉरवार्ड और द्रोन को थोड़ा बैकॉर्ड में ट्रिम कर लेते ठीक है अभी देखना अभीक चुका है और थोड़ा राइट साइड में राइट और बैक में करते है तो जून देख सकता अभी थोड़ा सा रूख चुका है बाकि चुनिंग बगर कुछ इस तरी चैसे कर सकते हो आपको आप प्रिक्वेसियंड मिल जाता है तो थी सपीड मोड में है तो थर्ड स्पीड मोड जाँ अब शीड कर देखो रिए करता है झाल झाल दोस्ते हैं आप देख सेक तो ड्रोन फॉर्वार्ड बढ़ने की बहुत जदा कोशिश कर रहा है लेकिन हावा के बज़े से ड्रोन को विल्कुल रोक रखा है हलका होने करान दोस्तों यह तो प्राब्लेम आपको फेस करना ही होगा लेकिन हवा के साथ जब ड्रोन जाता है तब इसका स्पीड आटोमेटिकली बढ़ जाता है तो दोस्तों यह पर आप देखा आपने किस तरी किसे ड्रोन फ्लाइ कर रहा है बजेट की सबसे यह जो ड्रोन जी स्प्राइज में आपको मिलेगा विस प्रैस के सबसे ड्रोन दोस पूल अन्बॉक्सिंग और रिव्यू तो ओबार ओल मुझे काफी बढ़िया लगा बच्चों के लिए काफी एक अच्छा ड्रोन बन जाता है और चारो और गार्ज भी है तो लगने का चांसेश भी चोट लगने का चांसेश भी काफी कम है नाइट में काफी अच्छा दे दिए वाटसब नंबर पर कॉंटक्ट करके जो कि है 988-3346-848 उस नंबर में कॉंटक्ट करके भी दोस्तों आप इस ड्रोन को ऑडर कर सकते हो तो दोस्तों अवरल जोन मुझे काफी बढ़िया लगा अभी आप ड्रोन के फ्लाइंग को और भी अच्छी तरीगे से देख ल Br race up just so they could see me Did what I had to do just to feed me And what was left over, I put towards my dreaming But the only thing in life that has meaning Are the things you gotta work for, believe me Take until your hands a plan Your own hands can land your own brand And damn, I feel like no one takes accountability They want the credibility Convincingly unwilling to put in the f***ing hours It takes to get some power Don't be f***in' sour, take a cold shower Scream until you're louder, work until you're prouder And f*** all the doubters, they're just yuck downers I swear to God they all let me down I always fought just to wear the crown I'm f***ed off at these f***in' clowns Hoover up, Todd, they deserve an ounce It's only worth it if you work for it It's only worth it if you work for it I won't stop till they hear me now I won't stop till I wear the crown I'm just tellin' you to fight for your dreams But it's not what it seems Man, it's hard to be seen